राजबरों को टिकट नहीं देते उम प्रकास राजबर कि लड़ाई थी बात नहीं बनी और 17 महीने में बाबा साहब के इस बात इस धर्ती बगर किसी ने कुर्शी पर लाट मारने का काम किया तो उस ब्यक्ति का नाम उमप्रकास राजबर है नमस्कार दोस्तों राजबर एक्षपश में आप लोग काता है दिल से सौगत है आज हम चाय की दुकान पर चाय पर चर्चा करेंगे और स्वेल्द बारति समाच पार्टी के पदादिकारी हैं उमेश राजबर जी हैं जो प्रदेश कारकांडी में पदादिकारी हैं और जान कि उन्हें मंत्री कब बनाये जाएगा इसमें आपका क्या विचार है धन्यवाद राजबर चैनल को आपको जो आपका सवाल है कि हमारे सुवल्देव भारती समाज पार्टी के राश्टी अद्यक्ट माननी ओम प्रकास राजबर जी के को ले करके जो प्रदेश सरकार में म आपके चैनल के माध्याम से मैं अउगत कराना चाहता हूं कि 2017 में माननी राश्टी अद्यक जी भारती जंता पार्टी एलाइंस में चुनाव लड़े थे और चुनाव जीतने के बाद भारती जंता पार्टी उन्हें कैबिनेट मिनिस्टर बनाया था और माननी उम्रकास र चरीबों की आवाज को बुलंद करूंगा और जो सबके हक हिस्ता अधिकार की लड़ाई होगी उसको मैं सबके दर्वाजे तक पहुंचाने का काम करूंगा इस मुद्दे पर उन्होंने सरकार में मंत्रीपत का सपत लिया था लेकिन अपनी बात को मजबूती से उत्तर प् लिया था कि बावा साथ डाक्टर अंबेटकर इस देश में कांग्रेस की सरकार में जब देश के कानून मंत्री हुआ करते थे तो कानून मंत्री होने के बाद बावा साथ डाक्टर अंबेटकर को यह सपना याद आता था जैसे कि हम समाज की लड़ाई को लेकर के चले हैं दिल्ली में कानून मंत्री बने काया कि अदिकार नहीं services próp और फिंध कोई कपने देखते हैं हैं और लड़ाई लडने के लिए गरीबों को लड़ाई को लेकर आए और उस अधिकार को दिलाने में सफल रहे और पूरी दुनिया में जैसे बाबा साथ धर्ती और सूरत चांत को याद करते हैं लोग उस तरह बाबा साथ डाक्टर अमबेटकर को याद करते हैं इस धर्ती पर एक 17 महीने के मंत्राले को ऐसे कुर्सी को ठोकर मार करके और उनकी बात नहीं बनी और समाज में गरीबों की मजलूमों की किसानों की नौजवानों की और जो हक अधिकार में बंचित समाज के लोगों की लड़ाई थी बात नहीं बनी 17 महीने में बाबा साब के इस बात इस धर् अपने मुद्दों को भी लेके आए हैं क्या उस मुद्दे को जो मुद्दे पहले भी मुद्दे थे आज वही मुद्दे हैं क्या उसको भारती जन्ता पार्टी पूरा करेगी आज बिगस 2017 के बाद माननी ओम प्रकास राजभर जी आप देखे होंगे कि उत्तर परदेश ही नहीं देश के कोने कोने में जिस जाती के लोगों को कोई जानता नहीं था उस जाती को ला करके समाथ के उस पटल पर खड़ा कर दिये कि जिस जाती का कोई कद्र नहीं था उस जाती का एक महत्त हो गया और जहां तक मंत्राले की बात है मानी राष्टी अध्यक जी आज हमारे जेपी निड़ा राष्टी अध्यक भारती जन्ता पार्टी देश के सस्विक प्रधान मंत्री आधनडी नरेंद्र मोदी जी देश के सस्विक ग्रिह मंत्री आधनडी अमिस्ता जी इन्हें लोगों ने बुलाया और कहा कि राजबर समाज के लोगों के सांसाथ पिछड़े समाज जली समाज में जो आपकी समस्या मूलभूत है पहले उसमें मन्थन होगी और दिल्ली में बुला करके आप लोगों ने देश के चैनलों पाप देखा होगे कि देश की प्रधान मंत्री बुला करके एक गहन मंत्राना चल रही है और तब तक निताजी बात एक कह रहे हैं कि जब तक जो मुद्दे लेके बीजेपी के साथ आए हैं जब तो को मुद्दो को सौल नहीं किया या तब तक मंत्री पद लेने के लिए तयार नहीं है मानी नेता जी आज समाज में घूंखूंग करके जैसे राजबर समाज को आरश्ण दिलाने की बात है आप देखे होंगे कि अभी सर्वेट चल रहा है अभी तमाम जाजबर समाज की माली हालत क्या है उसके सांसा तोर हमारे बिहार में हैं हमारे चंदवली बिहार समाज के लोग हैं तमाम राजबर समाज के समकट्षा इसी जातियां हैं जिन जातियों की माली हालत बहुत ही बत्तर है आज उनकी स्थितिया है कि उनको अगर से ज कर लिया जागा तो यह से भी नीचे उनकी माली हलत है और नेता जी ने इस बात को मानी अमिस्ता जी मानी देश के पधान मंत्री जी नरेंदर मोधी जी को राश्टी अध्याग भारती जनता पार्टी जेपी नद्या जी के साथ बैट करके उस मुद्देब बात कर रहे हैं औ जल्द उस वाफैसना होने वाला है और उसके बाद जब साहमती बन जाती है उसी दिन मानी नेता जी हमारे राश्टी अध्याग जी और तब कईमिनेट का सपत लेंगे जिससे कि समाज के लोगों के साथ चल करके उनकी भलाई और उनकी बात हो सके जिस तरह से ओम प्रकास अपनी बेवाकी से बात रखते हैं कुछ लोग उन्हें कहते को मतलब की राजनीती करते हैं अपने फाइदे के लिए अपने बेटों के फाइदे के लिए यहां-वहां भटकते हैं इस पर क्या कहेंगे मानी राश्टी है देख जी हमारे अभी स्वार्थ की राजनीत होती तो अकेले विधायक हो गये होते और बहुत पहले हैि बारती जंदा पर्टी की लोग करते थे मुझे में बिले कर लो और आपको मैं विधायक में सी बना दूँगा आप पार्टी बंद कर दीजिए लेकिन नेता जी ने कहा कि नहीं मुझे बिधायक बनना मंजूर नहीं है मुझे समाज के हित में काम करना मंजूर है अब यहां तक बेटे की बात है आज अरबिंद राजबर जी के जगए आप देख लिजिए कि उनका बेटा अरबिंद राजबर जी इसमा उत्तर परदेश नहीं देश के कोने कोने में हर प्राम आप देख लिजिए राजस्थान, बिहार, महाराष्ट्रा, कलकटा जाकर के सभी जगें इतनी महनत कर रहे हैं कि एक कारकरता के रूप में जो उनका बेटा इतनी महनत कर रहा है कि वो अपने बेटा को बेटा नहीं मानते हैं पार्टी का एक कारकरता मानते हैं और मैं कहता हूं कि उनको अलग से कुछ ऐसा द तक उन्होंने अपने बेटे के लिए कमिपद की बात नहीं किया हैं जहां तक चुनाव लड़ने की बात है यह हम जैसे कारकरता करते हैं कि आधनी नेता जी एक नौजवान अपना भाई भी सदन में हम लोगों की भी आवाज बुलंद करेगा हमारे बीच का एक कारकरता रहे हम लोगों के कहने पर हमारा भाई मजबूत रहेगा तो हमारी आवाज सदन में उठाएगा इस मुद्दे बनेता जी ने हम लोगों के सुपारस और कहने पर अरविंद राजवर को टिकट दिये थे अब टिकट की बात आ रही है तो लोगों का कहना है कि ओम प्रकास साब के विचारों से चलते हैं सहमत रहते हैं बाबा साब डाक्टर अंबेटकर की बातों को मानते हैं उनका कहना है समता मूलक समाज और सर्व समाज के लोगों को साथ लेकर चलना है अभी आप देखे होंगे कि पुर्व में विधायक अजगरांस कहला सोनकर जी थे इसके हाग आप देखे होंगे कि यहीं जगदी स्राइब भुम्यार समाज से हैं अर्विंद राजवर राजवर समाज से हैं जितनी सीटे मिलीथी सर्व समाज के लोगों को हिस्सा उन्होंने दिया था किसी व्यक्ति के लिए नहीं दिया था यह सवाल है कि राजबरों को it not नहीं देते वह लुग पर कास राजबर के लिए आज राजबर समाज के लोग पुरे ट्राइफिक हो जाती है पूरा अवा घमन बंद हो जाता है पूरे छेत्रि के राजबर हज्यारों वोग उंप्रकास राजबर की स्वागत करने के लिए आ जाते हैं चलते चलते आखरी सवाज करेंगे कि स॑ल्थी समाच पार्टी के अंदर है ऐसी क्या खास है जोब यहां से निकलते पार्टी बना लेते हैं क्या खास बात हैं सुल्थर वार्ती समाच पार्टी में mont со हमारा स्वार्थ है, हम मानियों परकास राजवर जी के साथ पूरे पुरुवांचल में घुम घुम करके और संगठन में काम किये और जब काम करते करते चल दें लगसे हैं, तो स्वावाविक है कि आदमी को यह होता कि हम बराबर हो जाएं, लेकिन मैं कह रहा हूं कि हमारे प लगे हैं, सब लोग खड़ा होना चाहते हैं, और खड़ा होकर कि सिर्फ सब को यह है कि जो नेता जी है, वही राष्टी अद्यक्ष हम बन जाएं, तो क्या एक आदमी राष्टी अद्यक्ष है, तो सारे लोग राष्टी अद्यक्ष बन सकते हैं, तो राष्टी अद्यक् आपने लिए उठाते हैं हर समाज के दवे कुछले समाज के लोगों के लिए उठाते हैं आज राष्टी अध्यक्स लिए रहा है जो लोग निकले हैं जो आज स्वाभ्मान पार्टी के राष्टी अध्यक्स बने हैं आप उनसे जाकर पूछे उनको नेता बनाने वाला कौन है उनको चुनार लडाने वाला कौन है वो हमारे मानी राष्टिय अध्यच ओम्प्रकास राजबर जी है उनको चुना लणाने वाले तो यह थे उमेश राजबर जी थे जो सुभासपा के कारकाणी क्या पदादिकारी हैं और उन्होंने कहा कि ओम्प्रकास राजबर जी को पत की लालच नहीं है बीजेपी उन्हें मंत्रीपत तो देगी ही देगी उनके पास कोई रास्ता नहीं है जिसाब से ओम प्रकास का जल्वा यूपी में बोल रहा है और आने वाले दिनों 2024 का चुनावा है तो उन्हें मजबूरी में देना ही पड़ेगा तो यह हमारा चोटा सा वीडियो आपको कैसा लगा जरूर कमेंट बाक्स में बता है अगर हमारे चैनल आप नए तर चैनल सब्सक्राइब करना ना बूलिए मिलते किसी अगले वीडियो में जय ही जय बारत